और संघ के प्रमुख माननीय मोहन भागवत जी के भी मूवमेंट में अनावश्यक परेशानी पैदा करने की कोशिश की गई। और एक बार तो मैं स्वयं भुक्तभोगी हूं, जब मैं पटना से चुनाव लड़ रहा था तो पटना के कंकड़बाग में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी मेरे प्रचार के लिए आने वाले थे, तो उनके हेलीकॉप्टर को उतरने की अनुमति नहीं मिल रही थी, वो छः घंटे लेट आए। तो ये तो प्रधानमंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और मुख्यमंत्री की मैंने बात बताई आपको। आपको मालूम है कुछ दिन पहले पार्टी के एक काउंसलर मनीष शुक्ला की हत्या की गई थी और उसमें उन्होंने वीडियो के द्वारा यह बताया था कि किस प्रकार से हमें हमारी हत्या हो सकती है, और उनकी बहुत जघन्य दुर्भाग्यपूर्ण हत्या हुई। उसमें कुछ लोग पकड़ाए हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी आगे वाला समय बताएगा। आज इन तमाम राजनीतिक हत्या और अत्याचार के खिलाफ भाजपा के द्वारा एक मार्च का आयोजन था, जिसका हम नाम देते हैं, जो उनका सचिवालय है उसकी ओर मार्च करने की बात थी। इतना हमला किया गया, लगभग एक लाख लोग उस मोर्चे में थे और हमारे लगभग 1500 कार्यकर्ता घायल हुए हैं, 1500। और आपके सामने हम यह बताने आए हैं कि जो हमारे प्रमुख कार्यकर्ता घायल हुए हैं उसमें अरविंद मेनन जो हमारे राष्ट्रीय सचिव हैं, नेशनल सेक्रेटरी, वो घायल हैं। राजू बनर्जी जो स्टेट के उप, उपाध्यक्ष हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं, वो वॉमिट कर रहे हैं, he is hospitalised in the Apollo hospital. Shivaji Shonroy sir पे चोट लगी है, वो नॉर्थ कलकत्ता के प्रेसिडेंट हैं। और जो हमारे युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तेजस्वी सूर्या, उनके साथ भी धक्का मुक्की की गई। और बाकी तो मैं सारी चीज़ें टीवी पर आई हैं, मैंने सिर्फ आपको प्रमुख लोग का नाम बताया है। आजकल ममता जी लोकतंत्र की दुहाई बहुत दे रही थी, कुछ दिनों से मार्च भी निकाल रही थी। ममता जी, आपके प्रदेश में आपके मुख्यमंत्री काल में क्या होता है, विरोध की जगह है या नहीं?
आपके प्रदेश में तो कार्टून बनाने पर भी गिरफ्तारी होती है मीडिया की, और अगर कोई विरोध में स्वर बोलता है तो हत्या होती है। और इसका कारण बहुत स्पष्ट है। इसका कारण यह है कि तृणमूल कांग्रेस और ममता जी के अंदर की राजनीतिक जमीन खिसक रही है, और इसका प्रमाण पिछला लोकसभा का चुनाव है, जहां बीजेपी ने 18 सीटें प्राप्त की। आपको मालूम है, 18 लोकसभा की सीटें। और सबसे आश्चर्य लगता है, जिस पार्टी ने ये हिंसा का तांडव शुरू किया, सीपीएम, आजकल वो भी पिट रहे हैं, खामोश रहते हैं। और कांग्रेस पार्टी के बारे में तो जितना कम कहा जाए, उनका तो शायद करीब करीब वजूद ही नहीं बचा है पूरे बंगाल में। The BJP strongly condemns this barbaric treatment by the Bengal police on senior leaders of the party. BJP इसकी पूरी भर्त्सना करती है, ये जो बर्बरतापूर्ण आचरण हुआ है। और हम ये बहुत विनम्रता से कहना चाहते हैं ममता जी और टीएमसी को कि अगर आपको लगता है कि लाठी से और पुलिसिया दमन से आप भाजपा के विस्तार को बंगाल में रोक लेंगी, तो आप इसमें सफल नहीं होंगी। पहले भी आपने रोकने की कोशिश की, देखा हम लोग 18 पहुंच गए बीजेपी बंगाल में, और पूरे जमीन के संकेत ये बताते हैं कि अगला विधानसभा का चुनाव जब भी होगा तो बीजेपी की सरकार बनना वहां तय है। लोग वहां बदलाव चाहते हैं। People of Bengal are yearning for a change. तो इसीलिए खौफ का माहौल, डर, दमन, ये कार्रवाई की जा रही है। इसके हम बहुत ही भर्त्सना करते हैं। और एक बात हम और कहेंगे, दिल्ली में सेल्फ अपॉइंटेड लिबरल्स बहुत हैं जो देश के लोकतांत्रिक अधिकारों की बात करते हैं। भाजपा राज में कोई घटना होती है, उसकी जांच भी हो रही है। कोर्ट में तो यह तक कह दिया गया कि आप कोर्ट के नियंत्रण में ये जांच करा लीजिए।
उसको लेके इतना हल्ला, लेकिन बंगाल के पुलिस के दमन पर खामोशी। ये क्या है? This hypocritical double standards of the self appointed liberal keepers of conscience also shows that the entire saga of torture of Bengal administration and police and the brutal suppression of opposition voice is of no importance to them. तो विरोध की आवाज को दबाया जाए, ये उनके लिए विषय नहीं है। और ये कोई नई बात नहीं है। केरला में भी जब संघ के स्वयंसेवकों को मारा गया सैकड़ों की संख्या में, तभी वो खामोश रहते हैं। लेकिन।